हेलो दोस्तों, आज हम सूजी और ब्रेड से बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटा सा नाश्ता बनाएंगे। रोज़ रोज़ एक ही नाश्ता कर कर के बोर हो गए हो तो इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी लगता है और पेट भरता है पर मन नहीं भरता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को पूरी लास्ट तक देखना। तो इस नाश्ते के लिए हमें मिक्सी का जार लेना है, उसमें आधा कप चावल का आटा डालना है, आधा कप सूजी ऐड कर देना है। तो यहाँ पे मोटा पतला कोई भी सूजी चलेगा, यहाँ पे हम मोटा सूजी इस्तेमाल कर रहे हैं। दो हरी मिर्ची को हमें इसमें तोड़ के डाल देना है ताकि बढ़िया सा स्वाद आए। एक चम्मच हमें इसमें डालना है दही, उसमें डाल देने हैं हमें पानी। तो जितना हमने सूजी ऐड किया था तो उतना ही हमें इसमें पानी ऐड करने हैं। यहाँ पे हम एक ब्रेड को तोड़ के छोटे-छोटे टुकड़े करके भी इसमें डाल देंगे साथ ही साथ, और थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड कर देना है ताकि बढ़िया सा स्मूथ सा हमारा बैटर जो है वो तैयार हो जाए। अब हमें क्या करना है, ढक्कन बंद करके इसका बिल्कुल स्मूथ सा बारीक सा पेस्ट तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे हम हमारा पेस्ट जो है वो तैयार हो चुका है। अब एक बाउल लेना है, बर्तन लेना है, उसमें हमें इस पेस्ट को डाल देना है। तो देखिए हमारा बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल इतना ही चाहिए, ना ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा चाहिए। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और आधी चम्मच हम डाल देंगे इसमें मीठा सोडा, जो खाने वाला सोडा होता है वो। तो इससे जो है हमारा नाश्ता बहुत ही फूला फूला और बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम बनके तैयार होता है। इस नाश्ते को हमें थोड़ा सा फेंट लेना है। तो फ्रेंड्स ध्यान देना है, इस नाश्ते में जितना बढ़िया तरीके से हम फेंटेंगे उतना बढ़िया ही हमारा नाश्ता जो है फ्लफी और स्पॉन्जी बन के तैयार होगा। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही मुलायम बन के तैयार होता है। तो यहाँ पे लगभग हमने पाँच मिनट के लिए इसे फेंट लिया है। अब हमें में, हमें इसमें कुछ और डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब गैस चूल्हे पे हमें कढ़ाई रख देना है। कढ़ाई में हम एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल अच्छा सा गर्म हो जाए तो एक चम्मच बैटर में से लेके हमें इस नाश्ते को डाल देना है और इसको हमें लो फ्लेम करके ही पकाना है। अभी हम फ़िलहाल लो फ्लेम कर दे रहे हैं और इस नाश्ते को हमें डेढ़ चम्मच डाला है, बड़ा चम्मच से डेढ़ चम्मच, और उसके ऊपर हमें डालने हैं कटी हुई टमाटर। तो टमाटर को हमें पहले ही काट के और इसका पल्प जो है वो निकाल के रख लेने हैं और उसके बाद से हमें इसमें डाल देने हैं थोड़ी सी हरी मिर्ची, ताकि हमारा नाश्ता जो है वो थोड़ा सा स्पाइसेस लगे। और उसके बाद से हमें थोड़ी सी प्याज ऐड कर देंगे। प्याज को अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं। और देखिए हमारा नाश्ता एक तरफ होने के बाद इसको दूसरी तरफ पलट लेना है और कितना बढ़िया सा हमारा नाश्ता हो चुका है एक तरफ, तो दूसरी तरफ भी इसको हमें पका लेना है। तो दूसरी तरफ इसको हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, थोड़े से कम ही इसको पकाना है ताकि टमाटर और प्याज हमारा बिल्कुल गले नहीं। और यहाँ पे देखिए इसको लो फ्लेम करके ही पकाना है दूसरी तरफ। और इस नाश्ते को अब निकाल लेना है। एक बार हम और दिखा रहे हैं, उसी तेल में हमें एक चम्मच बैटर डालना है और इस समय हमें गैस के फ्लेम को लो कर देना है, नहीं तो हमारा नाश्ता जो है ऊपर से पक जाएगा जल्दी से, तो हम टमाटर और प्याज इसमें नहीं ऐड कर पाएंगे। तो कटी हुई उसी स्टेप फॉलो करके कटी हुई टमाटर, कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे, थोड़ी सी हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे और नीचे होने के बाद ही इसको हमें दूसरी तरफ पलटना है। तो एक तरफ होने के बाद इसको दूसरी तरफ हम पलट लेंगे और दूसरी तरफ भी हम इसको पका लेंगे और दूसरी तरफ जब हो जाए तब इसको हमें निकाल लेना है। और इसी तरीके से हमें सभी नाश्ते को बना के प्लेट में निकाल लेना है। तो यहाँ पे हमारा नाश्ता बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। अब हम इस नाश्ते को प्लेट में निकाल लेंगे और इसे धनिया की चटनी या टोमेटो केचप के साथ सर्व कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब।